हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI का जो आपका एग्ज़ाम हो चुका है और उसकी जो आंसर की है वो आ चुकी है, और आंसर की के हिसाब से जो आपकी जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है, इस वीडियो में हम उसके पर भी चर्चा करेंगे। और आपकी जो रिवाइज्ड आंसर की है और आपका जो Result है वो कब तक आ सकता है, और आपकी dv/pst की डेट और आपका फिजिकल और मेडिकल कब तक हो सकता है, इस वीडियो में हम इन सभी पर बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि मैं यूपी बोर्ड UPSI यानी कि उत्तर प्रदेश जो police recruitment and promotion board है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, और इसका जो लास्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर जो अपलोड किया गया था यूपी पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से वो 4 मार्च को किया गया था। तब से अब तक कोई भी नोटिस जो है वो अपलोड नहीं किया गया है। वहीं अगर बात करें हम UPSI के रिवाइज्ड Result के बारे में, सॉरी रिवाइज्ड आंसर की के बारे में और इसके Result के बारे में, तो वो आपका कब तक आ सकता है। बहुत सारी आपके सामने जो डेट हैं वो आ रही होंगी। एक 12 मार्च आ रही होगी, फिर 15 मार्च आ रही होगी, कुछ कह रहे हैं 20 मार्च आ रही होगी, कुछ कह रहे हैं 28 मार्च को पक्का आ जाएगा। तो ये सभी जो डेट्स आ रही हैं ये भी सिर्फ सभी एक अनुमान के तौर पर आपको बता रहे हैं कि इस डेट को या इस डेट तक आपका जो है Result आ सकता है। क्योंकि जैसा कि आप सब लोग जानते हैं 10 मार्च को Result आया है इलेक्शन का, किसके अंदर किसी की भी जीत हुई हो, बीजेपी या कोई भी, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन 20 तारीख जो सॉरी 10 तारीख के बाद जो पुलिस प्रशासन बोर्ड था वो अब फ्री हो चुका है। तो आज फ्राइडे हो चुका है और कल सैटरडे, यानी कि मंडे से ये अपने जो काम हैं ये सभी स्टार्ट कर देंगे। मंडे से सब डिपार्टमेंट जो है अपने काम को पूरी स्पीड के साथ करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये अपने डिपार्टमेंट में वापस आ चुके हैं। एक दो दिन का जो इलेक्शन के बाद इनका रेस्ट था, 7 तारीख के बाद का जो इनका जो रेस्ट था वो कंप्लीट हो चुका है, तो अब ये अपने काम पर आ चुके हैं। तो अगर मैं आपको Result की डेट के बारे में बताऊं तो एग्जैक्ट डेट तो देखो अभी तक कोई पब्लिश नहीं हुई है, लेकिन हाँ मार्च के अंदर मार्च के अंदर आपका Result और आपकी जो है रिवाइज आंसर की जो है वो पब्लिश कर दी जाएगी। और जैसे ही आपका Result आएगा, उसी के साथ ही शायद आपको डीवी और पीएसटी की डेट भी देखने के लिए मिल जाए। और डीवी पीएसटी हो सकता है कि Result के 20 दिन बाद हो या फिर 30 दिन बाद हो। और डीवी पीएसटी के तुरंत ही बाद, एक वीक के अंदर ही या कुछ दिनों के अंदर ही आपका जो है फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं कि मार्च के मिड में या फिर लास्ट में आपका Result जो है पब्लिश हो गया तो आप ये मान के चलिए कि 30 दिन या 28 दिन के बाद आपको डीवी पीएसटी की डेट मिल जाएगी। और मैं इसके अंदर एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो लोग अभी अपीयर में हैं, उनको अभी तक अगर फाइनल Result उनका नहीं आया है और D V P S T के अंदर जितने भी आपको दिन लगेंगे, एक दिन या फिर चार दिन तो उन एक से चार दिन के अंदर ही आपको जो है अपनी मार्कशीट सबमिट करनी होगी। अगर आपका पहले दिन है तो आपको तीन दिन का समय दे दिया जाएगा और अगर आपका चौथे दिन D V P S T है तो आपको कोई भी समय नहीं दिया जाएगा, आपको निकाल दिया जाएगा। ये बात आप लिख के रख लीजिए। अगर आपका अभी तक फाइनल Result जो है ग्रेजुएशन का वो नहीं आया है तो, क्योंकि डीवी के अंदर ही उनको जो है आपके डॉक्यूमेंट जो हैं वो सब चेक करने हैं, तो आपको डीवी तक अपने सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो फुलफ़िल करके रख लेने हैं, क्योंकि उसके बाद आपको कोई भी टाइम नहीं मिलेगा। और D V P S T के तीस दिन या फिर पच्चीस दिन आप मानकर चलिए कि आपको मिल सकते हैं अपनी रनिंग के लिए। और रनिंग के बाद, रनिंग के कुछ दिन के बाद ही आपका जो है वो मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा। मेडिकल के बारे में आप सब लोग जानते ही हैं कि उसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए। आपको नौकरी नहीं होनी चाहिए, आई साइड आपकी वीक ना हो और आपके कोई मेजर बीमारी ना हो, जैसे कैंसर वगैरह ना हो आपको। अगर ये सब आपको नहीं है तो आप पास कर जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ जो है इसके अंदर Result की है, और अब इलेक्शन ख़त्म हो चुके हैं तो Result आपको कभी भी देखने के लिए मिल सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको थोड़ी सी भी इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो तो चैनल को लाइक करके को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.
और वीडियो एंड करने से पहले अगर मैं यूपीएसआई के आपको कट ऑफ के बारे में बात करता हूँ तो कट ऑफ वही हो सकती है मेरे अनुमान से जो मैंने पहले आपको बताई है। अगर आप यूआर के हैं तो आपको 105 या 110 तक आपके अगर रो मार्क्स आ रहे हैं विदाउट नॉर्मलाइजेशन, अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ़ हैं। और ओबीसी के अंदर आपके अगर 100 से 107 के बीच में अगर मार्क्स आ रहे हैं रो मार्क्स तो आप सेफ़ हैं। और ई डब्ल्यू एस का जो है वो ओबीसी के इक्वल ही रहता है या फिर ओबीसी और जनरल के बीच में रहता है। और अगर मैं बात करता हूँ एससी और एसटी वाले कैंडिडेट्स के लिए तो एससी और एसटी कैंडिडेट वालों के लिए अगर 75 प्लस आपके रोम 85 सॉरी 85 प्लस आपके अगर रो मार्क्स बन रहे हैं तो आप रनिंग की जो है तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि एक बार रिज़ल्ट आ गया तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा रनिंग के लिए। और अगर मैं गर्ल्स की बात करता हूँ तो गर्ल्स के अंदर यूआर में आपके 100 मार्क्स आ रहे हों, 100 प्लस, और ओबीसी के अंदर आपके आ रहे हों 90, 90 प्लस। और अगर आप एससी या फिर एसटी कैंडिडेट की गर्ल हैं, कैटेगरी वाली अगर गर्ल हैं तो आपके 80 प्लस या फिर 85 प्लस, यानी कि आपने सभी क्राइटेरिया अगर फुलफ़िल कर दिए हैं, आप चारों सेक्शन में पास हैं और आपके 200 मार्क्स जो कि उन्होंने क्राइटेरिया रखा था 400 के अंदर से 50% मार्क्स लाने ज़रूरी हैं, अगर वो सब आप क्वालिफाई कर रही हैं तो आप सेफ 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 जोन के अंदर हैं। अगर मैं बात करता हूं कि चार सेक्शन के अंदर से आप आपने सभी सेक्शन को क्वालिफाई किया है लेकिन आपके 80 मार्क्स नहीं आ रहे तो आप डिसक्वालीफाइड हो चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका नॉर्मलाइजेशन में नंबर आ जाएगा तो वो एक इत्तेफाक हो सकता है, आपका नंबर आ भी सकता है, लेकिन ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका नंबर जो है नहीं आएगा अगर आपके 80 मार्क्स 160 में से 80 सवाल आपके सही नहीं हुए हैं तो, क्योंकि क्राइटेरिया जो था वो आपको 14 नंबर 14 सवाल आपको ठीक करने ही थे उसके अंदर से, और आपको टोटल 400 में से 200 मार्क्स जो है लाने ही लाने थे अगर आपको क्राइटेरिया फुलफिल करना था। तो ये इन्होंने अपनी पहले ही नोटिफिकेशन में जारी कर दिया था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.